हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल Rohini classes में। तो आज हम क्लास एट की NCERT का CHAPTER-6 पढ़ने जा रहे हैं, जो कि पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर है। तो इस चैप्टर का नाम है हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली। तो देखिए, इसमें हम पढ़ेंगे कि न्यायपालिका की क्या भूमिका है, ठीक है। तो ये हम देखेंगे कि जब अपराध होते हैं तो सबसे पहले जो है क्या होता है, पुलिस को खबर करते हैं। तो वास्तविक जीवन या फिल्मों में आपने देखा होगा कि पुलिस अफसर जो है वो रिपोर्ट दर्ज करते हैं और अपराधियों को गिरफ्तार करते हैं। और अपराधियों को गिरफ्तार करने में पुलिस की जो भूमिका होती है उसके आधार पर कई बार ऐसा लगता है मानो पुलिस ही तय करती है कि कोई अपराधी है या नहीं। तो हम इस चैप्टर में देखेंगे पुलिस की भूमिका क्या होती है, ठीक है, न्यायपालिका की क्या भूमिका है आपराधिक प्रणाली में। तो देखिए, ये क्या आप ये जानते हैं कि निष्पक्ष सुनवाई का मौका जो है हासिल करने का क्या मतलब है? क्या आपने एफआईआर के बारे में सुना है? तो बिल्कुल सुना है हमने, है ना। और क्या आप जानते हैं कि सरकारी वकील कौन होता है? तो हम ये इस चैप्टर में ये भी देखेंगे कि सरकारी वकील की क्या जिम्मेदारी होती है, क्या कार्य होता है। तो इस अध्याय में जो है हम, हम जो है चोरी की एक काल्पनिक घटना के जरिए ये समझने की प्रयास करेंगे कि न्याय पाने की प्रक्रिया जो है वो किस तरह चलती है और आपराधिक न्याय व्यवस्था में अलग-अलग लोगों की क्या भूमिका होती है। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो मुंबई के एक मकान में श्रीमती शिंदे तैयार हो रही हैं। पिछले एक घंटे से वे अपने गले का हार ढूंढ रही हैं। वे कहती हैं, मुझे पक्का पता है कि यहीं रखा था, कहाँ गया? तो उनके हस्बैंड बोलते हैं, जल्दी करो भाई, हमें देर हो रही है शादी के समारोह में जाने के लिए। मुझे मेरे सोने की जंजीर नहीं मिली है, दराज में भी नहीं है। मुझे लगता है शांति ने मेरा हार चुरा लिया है। मेरे कमरे में सफाई करते हुए वह ज़्यादा ही समय लगाती है। शांति हेम्ब्राम पिछले तीन साल से इस मकान में काम कर रही है। शांति, क्या तुम चोरी करने भी लग गई हो, और वो भी सोने का हार? अपना बक्सा लाओ, मैं अभी तलाशी लूँगी। हमने पुलिस को बुला लिया है, अगर तुमने हार लिया है तो अभी लौटा दो। नहीं मैडम, मैंने चोरी नहीं की है। हजार रुपए मिलते हैं। वह शांति पर चिल्लाने लगते हैं। उन्हें यकीन हो जाता है कि शांति ने हार बेच दिया है और यह उसी का पैसा है। तो शांति बोलती है, साहब, मेरा भाई और मैं पिछले साल भर से पैसे जमा कर रहे हैं। हम गांव लौटकर एक बैल खरीदना चाहते हैं। मैडम, मैं बेगुनाह हूँ। इसके पश्चात शिंदे जो है वो थाने पहुंच जाते हैं। तो थानेदार कहते हैं, जी कहिए। तो शिंदे बोलते हैं कि मैं एफआईआर लिखाने आया हूँ, मेरे घर में चोरी हुई है, घर की नौकरानी शांति ने मेरी पत्नी का हार चुरा लिया है। शिंदे साहब के कहने पर सब इंस्पेक्टर राव एफआईआर दर्ज कर लेते हैं।
तो शिंदे साहब सब इंस्पेक्टर राव के घर आते हैं। अब मैं इस चोरी के बारे में श्री शिंदे और उनकी पत्नी के बयान दर्ज करूंगा। रुपए के लिफाफे को सील करके सबूत के तौर पर अपने साथ ले जा रहा हूं और मैं शांति को गिरफ्तार करके थाने ले जा रहा हूं। मेहरबानी करके मुझे थाने मत ले जाइए, मैंने हार नहीं चुराया है, यह मेरी मेहनत की कमाई है। शांति का भाई सुशील आता है और सब इंस्पेक्टर राव से विनती करता है कि वह शांति को छोड़ दे। उसने सोने का हार चुराया है, तुम अदालत में जमानत का आदेश लेकर आओ। तो लेकिन मैं वकील की फ़ीस कहाँ से लाऊंगा, इसके लिए कौन जमानती बनेगा? आपने हमारी सारी कमाई तो आ, सील करके अपने पास रख ली है। जैसा कि आपने उदाहरण के माध्यम से देखा कि सब इंस्पेक्टर राव जो है वो सुशील को भी दो दिन के लिए हवालात में रखता है। उसे सब इंस्पेक्टर राव एवं कई कांस्टेबल पीटते हैं और गालियां देते हैं। वे उस पर दबाव डालते हैं कि वह इल्ज़ाम जो है वो कबूल कर ले। वे उसे यह मानने के लिए कहते हैं कि उसकी बहन शांति घरेलू नौकरियों का एक गिरोह चलाते हैं और वह गिरोह घरों के गहने चोरी करता है। तो शिंदे के पड़ोस में गहनों गहने जो है गायब होने की कुछ और शिकायत आ चुकी थी। जब सुशील बार बार यही कहता रहता कि वह निर्दोष है और फैक्ट्री में मजदूरी करता है, तो दो दिन बाद पुलिस उसे छोड़ देती है। इसके बाद क्या होता है देखें तो अदालत ने एक महीने बाद शांति की जो है जमानत अर्जी मंजूर तो कर ली, लेकिन कोई भी बीस हज़ार रुपए के लिए उसका जमानती बनने के लिए तैयार नहीं था। नतीजतन जमानत के बावजूद वह जेल में ही पड़ी रही। वह गहरे सदमे की हालत में थी और वह डरी हुई है, मुकदमे का क्या नतीजा निकलेगा। वह कहती है, मेरा क्या होगा, मैंने तो कुछ गलत भी नहीं किया, सिर्फ मैडम के शक की वजह से मैं सलाखों के पीछे आ गई हूँ और हम लोगों ने जो पैसा बचाया था वह भी कभी हमें वापस मिल पाएगा भी या नहीं। इसके पश्चात पुलिस ने मजिस्ट्रेट की अदालत में आरोप पत्र दायर किया। अदालत की ओर से आरोप पत्र और गवाहों के बयान की एक नकल शांति को दे दी गई। शांति अदालत को बताती है कि चोरी के इस झूठे इल्ज़ाम से बचने के लिए उसके पास कोई वकील नहीं है। तो देखिए, हमारे भारतीय संविधान में प्रोविज़न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 22 के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का मौलिक अधिकार प्राप्त है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखेंगे। संविधान के अनुच्छेद 22 में जो है ये प्रोविज़न है कि प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का मौलिक अधिकार प्राप्त है और संविधान के अनुच्छेद उनतालीस ए में ऐसे नागरिकों को वकील मुहैया कराने की जिम्मेदारी राज्य के ऊपर सौंपी गई है जो गरीबी या अन्य किसी वजह से वकील नहीं रख सकते। तो ये ये पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पश्चात केस में क्या होता है देखते हैं। देखिए, अधिवक्ता जो है कमला राय शांति से अदालत में मिलती है। ये मेरे मुकदमे के कागज़ हैं, मेरे मालिकों ने हार चुराने का झूठा आरोप मुझ पर लगाया है।
उन्हें शांति के बक्से में दस हज़ार रुपये मिले थे। उन्हें लगता है कि उसने हार बेचकर ये पैसा हासिल किया है, लेकिन यह हम दोनों की बचत का पैसा है। अदालत जो है वो शांति पर आरोप लगाती है कि उसने श्रीमती शिंदे की सोने की हार चुराई है और चोरी के हार को बेचकर शांति को जो दस हज़ार रुपये मिले हैं वह उसके पास पाए गए। तो शांति बोलती है, मैं निर्दोष हूँ और मेरी सुनवाई हो। मजिस्ट्रेट के सामने सुनवाई स्टार्ट हो जाती है। सरकारी वकील जो है वो राज्य की ओर से मुकदमे में हाजिर होता है और वह जो है श्रीमती शिंदे और श्री शिंदे के मुख्य गवाह के रूप में पेश होते हैं। ठीक है, इसके बाद तो अब बताइए श्रीमती शिंदे, आपका हार किस तरह गायब हुआ? इसके जो है तो इसके बाद कहती है कि मैंने जो है वो सोने सोना का जो हार है वो दराज में रखा था, शांति ने उसे चुराया। शांति के अलावा और कोई व्यक्ति मेरे कमरे में नहीं आता। मिस्टर शिंदे ने मेरे सामने उसके संदूक की तलाशी ली। वहाँ लिफाफे में दस हज़ार रुपये देखकर हम तो अचंभे पड़ गए। शांति को यह पैसा मेरा हार बेचकर मिला था, वह चोर है। इसके बाद अधिवक्ता श्री जो है अधिवक्ता राय जो है श्रीमती शिंदे से जिरह करती हैं। तो आप ये कह रही हैं कि आपने शांति को चोरी करते हुए नहीं देखा है ना, ना ही आपको शांति के पास चोरी का हार मिला। पिछले तीन साल में जब से शांति आपके घर पे काम कर रही है तब से कोई भी चीज़ आपके घर से चोरी नहीं हुई। आप हर महीने उसे एक हज़ार रुपये पगार भी देती रही हैं। तो अधिवक्ता राय जो है बचाव पक्ष के गवाह के तौर पर सुशील और उसके मालिक के कुछ सवाल पूछती है और इन दोनों बयानों के आधार पर सुश्री राय यह साबित कर देती है कि शांति के संदूक में मिले दस हज़ार रुपये जो है सुशील और शांति की कमाई की रकम भी हो सकती है। तो जब मुकदमा ख़त्म होने के नज़दीक पहुंच गया तो तभी जो है सुशील को पता चलता है कि सब इंस्पेक्टर शर्मा ने युवाओं के एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है और इस गिरोह के लोग जो है वो शिंदे के मोहल्ले के गहनों की जो है चोरी करते हैं। श्रीमती शिंदे के बेटे के कुछ दोस्त भी इस गिरोह के सदस्य हैं। उनके पास से श्रीमती शिंदे का हार बरामद हुआ है। सुशील यह बात अधिवक्ता राय को बताता है और जब अब जो है अधिवक्ता राव बचाए बचाव पक्ष के गवाह के तौर पर इंस्पेक्टर शर्मा को अदालत में पेश करती हैं। इंस्पेक्टर शर्मा, क्या आप हमें ये दिखा सकते हैं कि आपने क्या-क्या बरामद किया है? तो शर्मा जी कहते हैं, जी हाँ, श्रीमती शिंदे ने अपना यह हार पहचान लिया। हमने लड़कों का एक गिरोह पकड़ा है जिसने यह हार चुराया था और उन लड़कों ने अपना इल्ज़ाम कबूल कर लिया है। यह हार उन्होंने ही चुराया था। तो इसके पश्चात न्यायाधीश महोदय सारे गवाहों का बयान सुनते हैं। इंस्पेक्टर शर्मा का बयान सुनने के बाद अधिवक्ता राय न्यायाधीश के सामने यह दलील देती है कि अब शांति निर्दोष साबित हो चुकी है, इसलिए उसे बरी कर दिया जाए। शांति आपको चोरी के इल्ज़ाम से बरी कर दिया जा रहा है। पुलिस ने जो दस हज़ार रुपये आपके पास से बरामद किए हैं वह भी आपको लौटा दिया जाएगा। मैंने लिखित फैसले में इस बात पर जोर दिया है कि तफ्तीश में सब इंस्पेक्टर राव की लापरवाही पर खास तौर पर ध्यान दिया जाए, जिसकी वजह से शांति आपको जेल जाना पड़ा। देखिए, इस घटना के आधार पर हम ये बिल्कुल देख सकते हैं कि पुलिस, सरकारी वकील, बचाव पक्ष का वकील और न्यायाधीश, ये चार अधिकारी जो है वो आपराधिक न्याय व्यवस्था के मुख्य लोग हैं। और इस मामले में आपने जो है इन चारों की भूमिका को देख लिया। अब आइए कुछ अन्य भूमिकाओं के देखते हैं। देखिए, अपराध की जांच करने में पुलिस की क्या भूमिका होती है, इस बात पे हम चर्चा करते हैं। तो देखिए, अपराध की जाँच में पुलिस की क्या भूमिका होती है। तो देखिए, पुलिस जो है एक बहुत अहम रोल निभाता है, महत्वपूर्ण काम होता है उसका। किसी भी अपराध में मिली जो है शिकायत की जांच करना किसका काम होता है? पुलिस का काम होता है। और जांच के लिए गवाहों के बयान दर्ज किए जाते हैं और सबूत इकट्ठा किया जाता है। ये सारे काम जो होते हैं वो पुलिस के होते हैं। और इस जाँच के आधार पर पुलिस जो है ये अपनी राय बनाती है कि जो है दोषी है कि नहीं दोषी है इंसान। और अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि सबूतों से आरोपी का दोष साबित होता दिखाई दे रहा है तो पुलिस जो है अदालत में आरोप पत्र या फिर उसे चार्जशीट कहते हैं दाखिल कर देती है, जैसा कि आपने अध्याय की शुरुआत में ही देखा है। तो यह तय कर देना पुलिस का काम नहीं है कि कोई व्यक्ति दोषी है या नहीं, यह काम जो है न्यायाधीश का है। दूसरी इकाई में आपने जो है कानून के शासन के बारे में पढ़ा था। इसका सीधा मतलब ये होता है कि हर व्यक्ति जो है देश के कानून के अधीन है। पुलिस भी इसी कानून के तहत ही आती है। ये मतलब नहीं है कि पुलिस को अधिकार प्राप्त हो गया है दोष साबित करने का तो जो है पुलिस के हाथ में सब कुछ है। पुलिस भी, पुलिस के अधिकार भी कानून के तहत ही आते हैं। लिहाजा पुलिस को हमेशा कानून के मुताबिक और मानवाधिकारों का सम्मान करते हुए जाँच करना चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय ने गिरफ्तारी, हिरासत और पूछताछ के बारे में पुलिस के लिए भी कुछ जो है दिशा निर्देश तय किए हुए हैं। और इस दिशा निर्देश के अनुसार पुलिस को जांच के दौरान किसी को भी सताने, पीटने या गोली मारने का अधिकार प्राप्त नहीं है। तो किसी छोटे से छोटे अपराध के लिए भी पुलिस किसी को भी कोई सज़ा नहीं दे सकती। और अनुच्छेद 22 आपने देख ही लिया है कि अनुच्छेद 22 के अनुसार जो है जो भी अगर वकील हायर नहीं कर सकते हैं तो जो है उनके पास जो है मौलिक अधिकार प्राप्त है है ना। फौजदारी कानून में प्रत्येक गिरफ्तार व्यक्ति को निम्नलिखित मौलिक अधिकार जो है वो प्राप्त प्राप्त है। करेंगे हम आर्टिकल 22 में क्या क्या सम्मिलित है। तो देखिए, गिरफ्तारी के समय उसे यह जानने का अधिकार है कि गिरफ्तारी जो है किस कारण से की जा रही है। गिरफ्तारी के जो है 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने का अधिकार, गिरफ्तारी के दौरान या फिर हिरासत में किसी भी तरह के दुर्व्यवहार या यातना से बचने का अधिकार, पुलिस हिरासत में दिए गए इकबालिया बयान को आरोपी के खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता और 15 साल से कम उम्र के बालक या फिर किसी भी महिला को केवल सवाल पूछने के लिए थाने में जो है नहीं बुलाया जा सकता। तो ये जो है आर्टिकल 22 में सम्मिलित है।
अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि पुलिस हिरासत के दौरान अपनी गलती मानते हुए आरोपी द्वारा दिए गए बयानों को उसके खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता? तो देखिए, ऐसा इसलिए होता है कि पुलिस जो है हिरासत के दौरान अपनी गलती मानते हुए आरोपी द्वारा दिए गए बयानों को उसके खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि पुलिस जो है हिरासत के दौरान हो सकता है कि आरोपी ने पुलिस की मारपीट इससे डर के कारण जो है वो अपने दबाव में बयान दिया हो, है ना। अब इस पैरा को भी देख लेते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने जो है किसी भी व्यक्ति की गिरफ्तारी, हिरासत और पूछताछ के बारे में पुलिस एवं अन्य संस्थानों के लिए कुछ खास शर्त और प्रक्रियाएँ तय की हुई हैं और इन नियमों को डी के बसु दिशा निर्देश कहा जाता है। इस दिशा निर्देश को क्या कहा जाता है? डी के बसु दिशा निर्देश। तो इसमें से कुछ दिशा निर्देश जो है वह इस प्रकार है। पहला दिशा निर्देश ये है कि देखिए, गिरफ्तारी या जांच करने वाले पुलिस अधिकारी की जो पोशाक पर उसकी पहचान, नाम पट्टी और पद जो है वह स्पष्ट रूप से अंकित होना चाहिए। दूसरी बात यह कही गई है, गिरफ्तारी के समय जो है अरेस्ट मेमो के रूप में गिरफ्तारी संबंधी पूरी जानकारी का कागज़ तैयार किया जाए, उसमें गिरफ्तारी के समय व तारीख का उल्लेख होना चाहिए। उसके सत्यापन के लिए कम से कम एक गवाह होना चाहिए। वह गिरफ्तार सदस्य के परिवार का व्यक्ति भी हो सकता है। अरेस्ट मेमो पर गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति के दस्तखत होने चाहिए। तीसरी बात यह कही गई है कि गिरफ्तार किए गए या फिर हिरासत में रखे गए या जिससे पूछताछ की जा रही है, ऐसे व्यक्ति को अपने किसी संबंधी या दोस्त या शुभचिंतक को जानकारी देने का अधिकार जो होता है प्राप्त होता है। अगली बात यह कही गई है कि जब गिरफ्तार व्यक्ति का दोस्त या संबंधी उस जिले के बाहर रहता हो तो गिरफ्तारी के 8 से 12 घंटे के भीतर उसे गिरफ्तारी के समय स्थान और हिरासत की जगह में जो है जानकारी भेज दी जानी चाहिए। अब फिर से एक बार शांति के पास लौटते हैं। तो देखिए, अब शांति के कहानी पर वापस लौटते हैं और इन सवालों के जो है वो जवाब खोजते हैं। पहला क्वेश्चन है, जब चोरी के इल्ज़ाम में शांति को गिरफ्तार किया गया और उसी दौरान सब इंस्पेक्टर राव ने उसके भाई सुशील को भी दो दिन के लिए जो है पुलिस हिरासत में रखा, तो क्या आपको हिरासत में रखने की कार्यवाही कानूनन सही थी? क्या इससे डी के बसु दिशा निर्देशों का उल्लंघन हुआ? तो देखिए, सब इंस्पेक्टर राव द्वारा जो है वो शांति के भाई सुशील को दो दिन तक पुलिस हिरासत में रखना जो है वो कानूनन रूप से गलत है और ये जो है डी के बसु दिशा निर्देशों का उल्लंघन है। अगला है, क्या सब इंस्पेक्टर राव ने शांति को गिरफ्तार करने और उसके खिलाफ मुकदमा दायर करने से पहले गवाहों से पर्याप्त सवाल पूछे और ज़रूरी सबूत इकट्ठा किए थे? पुलिस की जिम्मेदारियों के हिसाब से आपकी राय में सब इंस्पेक्टर राव को जांच के लिहाज से और क्या-क्या करना चाहिए?
तो देखिए क्या होता है कि सब इंस्पेक्टर राव ने जो है गलत किया, उस, उसने ना तो प्रॉपर जो है सबूत इकट्ठे किए, है ना। पुलिस की जिम्मेदारियों के हिसाब से सब इंस्पेक्टर राव को जांच के लिहाज से निम्न बातें करनी चाहिए। पहली चीज़ तो ये करनी चाहिए कि शांति की गिरफ्तारी के समय जो है अरेस्ट मेमो के रूप में उसे गिरफ्तारी संबंधी पूरी जानकारी के कागज़ तैयार करने चाहिए थे, जो कि राव ने नहीं किया था। दूसरी बात कि अरेस्ट मेमो पर शांति के दस्तखत करवाने चाहिए थे, जो कि राव ने नहीं किया था। तीसरी चीज़, शांति के जो है किसी जानने वाले या रिश्तेदार को जानकारी दी जानी चाहिए थी, जो कि इंस्पेक्टर राव ने नहीं किया था। अगला क्वेश्चन है, आइए अब थोड़ी अलग स्थिति के मामले को देखते हैं। मान लीजिए शांति और उसका भाई सुशील थाने में जाकर यह शिकायत करते कि शिंदे के 20 वर्षीय बेटे ने उसकी बचत के पंद्रह हजार रुपये चुरा लिए हैं। क्या आपको लगता है कि थाने के प्रभारी अधिकारी फ़ौरन उनकी एफआईआर दर्ज कर लेंगे? ऐसे कारक लिखिए जो आपकी राय में एफआईआर लिखने या ना लिखने के पुलिस के फैसले को प्रभावित करते हैं। तो देखिए इस स्थिति में जो है थाने के प्रभारी अधिकारी शांति व उसके सुशील भाई जो है भाई सुशील एफआईआर फ़ौरन दर्ज नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि एफआईआर ना लिखने के पुलिस के फैसले को प्रभावित करने वाले कारक दो ठो हैं। एक देखिए, शांति जो है गरीब घरेलू नौकरानी है और जिस पर चोरी का इल्ज़ाम लगा हुआ है वह अमीर बाप का बेटा है, इसलिए गरीब होने के कारण पुलिस जो है वो शांति को सही होने पर भी उसकी बात को दबाने की कोशिश करेगी। दूसरी बात ये हो जाएगी कि पुलिस अफसर उल्टा शांति और उसके भाई सुशील से सवाल करेगा कि उसके पास पंद्रह हज़ार रुपये कहाँ से आए और उन्हें डरा धमकाकर जो है वहाँ से भगा देगी। अब देखिए हम एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ने जा रहे हैं, प्रथम सूचना रिपोर्ट प्राथमिकी, जिसे कि हम एफआईआर कहते हैं। ठीक है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट इसका फुल फॉर्म होता है। तो हम आइए थोड़ा सा एफआईआर के बारे में भी जान जान लेते हैं कि एफआईआर होती क्या है। तो देखिए पुलिस जो है एफआईआर दर्ज होने के बाद ही किसी अपराध की पड़ताल शुरू कर सकती है। मतलब क्या कि प्रथम सूचना रिपोर्ट तैयार करने के पश्चात ही जो है पुलिस जो है कार्यवाही कर सकती है। तो कानून में ये कहा भी गया है कि किसी संज्ञेय अपराध को सूचना मिलने पर थाने के प्रभारी अधिकारी को फौरन एफआईआर दर्ज करनी चाहिए और पुलिस को यह सूचना मौखिक या लिखित किसी भी रूप में मिल सकती है। तो एफआईआर एफआईआर में जो है आमतौर पर वारदात की तारीख, समय, स्थान का उल्लेख किया जाता है और उसमें वारदात के मूल तथ्यों और घटनाओं का विवरण भी लिखा जाता है और अगर अपराधियों को पता हो तो उनके नाम और गवाहों का भी उल्लेख किया जाता है। तो एफआईआर के लिए पुलिस के पास एक खास फॉर्म होता है, इस पर शिकायत करने वाले के दस्तखत कराए जाते हैं। शिकायत करने वाले को पुलिस से एफआईआर की एक नकल मुफ्त पाने की कानूनी अधिकार होता है।
बात करेंगे अब सरकारी वकील की क्या भूमिका होती है। तो देखिए, किसी आपराधिक उल्लंघन को जो है जनता के विरुद्ध माना जाता है और इसका मतलब ये है कि वह अपराध केवल पीड़ित व्यक्ति को ही नुकसान नहीं पहुंचाता, बल्कि पूरे समाज के प्रति अपराध होता है। और आपको पिछले अध्याय में जो है दहेज का मामला आपने सुना ही होगा, सुधा की हत्या का मामला है ना। तो आरोपी लक्ष्मण और उसके परिवार के खिलाफ जो है मुकदमा राज्य की ओर से दायर किया गया था। आप मेरे पिछले वीडियो में देखेंगे और ये पूरा मामला जो है आपको समझ में आ जाएगा। इसलिए जो है इस मुकदमे को राज्य यानी कि दिल्ली प्रशासन बनाम लक्ष्मण कुमार एवं अन्य के नाम दिया गया। और इसी तरह शांति वाले मुकदमे को भी श्रीमती शिंदे बनाम शांति हेम्ब्राम की जो है बजाय राज्य बनाम शांति हेम्ब्राम के नाम से जाना जाता है। अदालत में जो है सरकारी वकील राज्य का पक्ष प्रस्तुत करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखेंगे कि सरकारी वकील की भूमिका क्या होती है। तो देखिए, सरकारी वकील की भूमिका ये होती है कि अदालत में जो है सरकारी वकील राज्य का पक्ष प्रस्तुत करता है और सरकारी वकील की भूमिका तब शुरू होती है जब पुलिस की जांच पूरी करके अदालत में आरोप पत्र दाखिल कर देती है और सरकारी वकील की इस जांच में कोई भूमिका नहीं होती। उसे राज्य की ओर से अभियोजन प्रस्तुत करना होता है। न्यायालय के पदाधिकारी के रूप में उसकी जिम्मेदारी है कि वह निष्पक्ष रूप से अपना काम करे और अदालत के सामने सारे ठोस तथ्य, गवाह और सबूत पेश करे, तभी अदालत सही फैसला दे सकती है। बात करेंगे अब न्यायाधीश की क्या भूमिका होती है। सरकारी वकील की भूमिका तो हमने देख ली, अब न्यायाधीश की भूमिका क्या होती है। देखिए, न्यायाधीश की वही हैसियत होती है जो खेलों में अंपायर की होती है। वे निष्पक्ष भाव से और खुली अदालत में मुकदमे का संचालन करते हैं। न्यायाधीश सारे गवाहों के बयान सुनते हैं और अभियोजन पक्ष तथा बचाव पक्ष की तरफ से पेश किए गए सबूतों की जांच करते हैं और अपने सामने मौजूद बयानों या सबूतों के आधार पर कानूनों के अनुसार न्यायाधीश ही तय करते हैं कि आरोपी जो है सचमुच में दोषी है या नहीं। और अगर आरोपी दोषी पाया जाता है तो न्यायाधीश उसे सजा सुनाती है। वह कानून में दिए गए प्रावधानों के हिसाब से दोषी व्यक्ति को जेल भेज सकते हैं या उस पर जुर्माना लगा सकते हैं या एक साथ दोनों की तरह की जो है वो सजा दे सकते हैं। अब बात करेंगे निष्पक्ष सुनवाई क्या होती है, फेयर ट्रायल जिसे इंग्लिश में कहा जाता है। तो आइए जो है थोड़ी देर के लिए ये कल्पना करें कि अगर न्यायाधीश महोदय शांति का मुकदमा किसी और तरह के संचालित करते तो क्या हो सकता था। अगर अदालत ने शांति का आरोप पत्र और गवाहों के बयानों की नकल न दी होती तो क्या होता। और अगर न्यायाधीश किसी ऐसी जगह मुकदमा चलाते जहाँ पे शांति और सुशील दोनों ही नहीं जा सकते थे तो क्या होता। और अगर न्यायाधीश ने शांति की अधिवक्ता राय को अभियोजन की ओर से प्रस्तुत किए गए श्रीमती शिंदे आदि गवाहों की जिरह करने का पर्याप्त समय न दिया जाता, पहले ही मान लेते कि शांति दोषी है तो क्या होता। और अगर इस तरह की कोई बात होती तो इसे निष्पक्ष सुनवाई नहीं कहा जा सकता है। और इसकी वजह से यह है, इसकी वजह यह है कि निष्पक्ष सुनवाई के लिए कई बातों का पालन करना जरूरी होता है। देखिए, संविधान का अनुच्छेद 21 जो कि जीवन का अधिकार शासन दिया गया है इसमें। इसका अर्थ ये है कि किसी भी व्यक्ति के, आप समझ लीजिए, किसी भी व्यक्ति के जीवन या स्वतंत्रता को केवल एक तर्कसंगत और न्यायपूर्ण कानूनी प्रक्रिया के जरिए ही छीना जा सकता है। निष्पक्ष सुनवाई में यह सुनिश्चित किया जाता है कि संविधान के जो है अनुच्छेद 21 का जो है पूरी तरीके से पालन किया जाइए, जाएगा, ठीक है। और अब इस चित्र कटा जो है पट के जरिए जो है निष्पक्ष सुनवाई के मूलभूत तत्वों पर ध्यान दिए। देखिए, सबसे पहली बात क्या हुई कि शांति को जो है आरोप पत्र और उन सभी साक्ष्यों की एक एक प्रति दी गई थी जो अभियोजन पक्ष ने उसके खिलाफ अदालत में जो है वो पेश किए थे। तो शांति पर चोरी का आरोप लगाया था जो कानूनन एक अपराध है। यह मुकदमा जनता के सामने खुली अदालत में चलाया गया। शांति का भाई सुशील अदालत की कार्यवाही में मौजूद था। मुकदमा आरोपी की उपस्थिति में चलाया गया। शांति का जो है एक वकील ने जो है बचाव किया। शांति का अधिवक्ता राय को अभियोजन पक्ष की ओर से पेश किए गए सारे जो है वो जिरह करने का मौका दिया गया, है ना। अधिवक्ता राय को शांति की ओर से गवाह पेश करने का अधिकार दिया गया। हालाँकि पुलिस ने जो है वो शांति के खिलाफ चोरी का मामला दर्ज किया था, लेकिन न्यायाधीश ने उसे निर्दोष मानते हुए मुकदमा चलाया उस पर। तो इस अध्याय में हमने जिन लोगों का जिक्र किया है, संविधान और कानून दोनों में यह कहा गया है कि उन लोगों को अपनी जिम्मेदारी सही ढंग से निभानी चाहिए। इसका मतलब यह है कि प्रत्येक नागरिक, चाहे वो विभिन्न वर्ग, जाति, धर्म या फिर किसी भी मान्यता का हो, है ना, उसे निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार प्राप्त है। और कानून का शासन भी यही कहता है कि कानून के सामने हर कोई बराबर है और अगर प्रत्येक नागरिक को संविधान के माध्यम से निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार न दिया जाए तो इस सिद्धांत का कोई खास मतलब नहीं रह जाएगा। यहाँ पे कुछ टर्म्स दिए हुए हैं, इनका हम मतलब समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, पहला टर्म ये है कि खुली अदालत। तो खुली अदालत का मतलब क्या होता है? शांति का मुकदमा जो है जनता के सामने खुली अदालत में चलाया जाता है। दूसरा है सबूतों के आधार पर। तो देखिए, सबूतों के आधार पर न्यायाधीश जो है वो अदालत के सामने पेश किए गए सबूतों के आधार पर शांति को बरी कर दिया। तीसरा ये अभियोजन पक्ष के गवाहों की जिरह। तो शांति के जो अधिवक्ता थी सुश्री राय को अभियोजन पक्ष की ओर से पेश किए गए सारे गवाहों के सवाल पूछने का मौका दिया गया। पाठ के अंत में हम अब हम कुछ जो है शब्द संकलन को देखेंगे। पहला शब्द संकलन है आरोपी। तो इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ ये है इस चैप्टर के संदर्भ में कि ऐसे व्यक्ति को आरोपी कहा गया है जिस पर अदालत में किसी अपराध के लिए मुकदमा चल रहा है। संज्ञेय का मतलब क्या होता है? संज्ञेय अपराध जो है इस किसको कहा जाता है? जिसके लिए पुलिस किसी व्यक्ति को अदालत की अनुमति के बिना भी गिरफ्तार कर सकती है, इसे क्या कहते हैं? संज्ञेय कहते हैं। अब बात करेंगे जिरह क्या होती है। तो जब कोई गवाह जो है अदालत में अपना बयान देता है तो दूसरे पक्ष का वकील भी उससे कुछ सवाल पूछता है जिसके जिससे जो है उसके पिछले बयान को सही या गलत साबित किया जा सके, तो इसे कहते हैं जिरह।
हिरासत, जिसे कि इंग्लिश में डिटेंशन कहा जाता है, तो पुलिस द्वारा किसी को गैर कानूनी ढंग से अपने कब्जे में रखना, इसे कहते हैं हिरासत। अब बात करेंगे निष्पक्ष, तो इसका मतलब होता है स्पष्ट या न्यायसंगत व्यवहार करना, किसी एक के पक्ष का समर्थन न करना, किसी अपराध का आरोप लगाना। तो देखिए क्या होता है इसका मतलब, जब न्यायाधीश जो है आरोपी को लिखित रूप से सूचित करता है कि उस पर किसी अपराध के लिए मुकदमा चलाया जाएगा, तो उसे जो है अपराध का आरोप लगाना कहते हैं। बात करेंगे गवाह क्या होते हैं, तो जब किसी व्यक्ति को अदालत में यह बयान देने के लिए बुलाया जाया जाता है कि उसने मामले के संबंध में क्या देखा, क्या सुना, क्या जाना, तो उसे कहते हैं गवाह। तो चलिए यहीं समाप्त होता है मेरा ये वीडियो, और कैसा लगा ये चैप्टर ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you very much.